मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम प्रदूषण और पर्यावरण या प्रदूषण पर्यावरण के लिए हानिकारक है विषय पर निबंध पढ़ते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रदूषण से लड़ने का अब सब मिलकर लो संकल्प, क्योंकि पर्यावरण को बचाने का सिर्फ यही है एकमात्र विकल्प। पर्यावरण का अर्थ है हमारे चारों ओर का वातावरण। पर्यावरण हमारा रक्षा कवच है, इसी से ही हम सब जीवधारियों का पालन पोषण होता है। ये हमारा जीवन जीवन आधार है। वस्तुतः प्रकृति ही पर्यावरण है। ये भूमि, वन, नदी, नाले, पर्वत, मरुस्थल सभी हमारे पर्यावरण का अंग है। घास के मैदानों और हरे भरे जंगलों में विचरने वाले वन्य प्राणी, स्वच्छ जल से भरी लहलहाती झीलें और सरोवर हमारे पर्यावरण को संतुलित बनाए रखने का प्रमुख आधार है। दुर्भाग्य से हमारा यही पर्यावरण आज दूषित हो गया है। विज्ञान मानव की बुद्धि की उपज है। जहाँ विज्ञान ने मानव को ढेर सारी सुख सुविधाएं दी हैं, वहीं ढेरों समस्याएं भी पैदा कर दी। ऊंची ऊंची इमारतें, सड़कों पर भागते वाहन तथा आकाश में उड़ते वायुयान व जल को चीरते जलयान जहां सबको चकित हैरान किए हुए हैं, वहीं आज हमारा पर्यावरण प्रदूषित हो गया है। इस पर्यावरण प्रदूषण का कारण है वैज्ञानिक प्रगति या उन्नति। प्रदूषण का अर्थ है वातावरण का दूषित होना। पर्यावरण प्रदूषण का अर्थ है वातावरण में प्रकृति के संतुलन में गड़बड़ी होना। पर्यावरण में कई तत्व हैं जो एक अनुपात में विद्यमान रहते हैं। मानव बुद्धि व जीवन को सुचारू रखने, संतुलित करने का काम पर्यावरण करता है, लेकिन एक भी तत्व असंतुलित हो जाए तो पर्यावरण में प्रदूषित प्रदूषण फैल जाता है। मुख्यतः प्रदूषण चार प्रकार का होता है: जल प्रदूषण, भूमि प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण। मनुष्य ने आगे बढ़ने की होड़ में अति उच्च महत्वाकांक्षा, अति उच्च महत्वाकांक्षा का अर्थ है बहुत अधिक इच्छाओं को बढ़ावा देना। महत्वाकांक्षा में प्रकृति के साथ छेड़छाड़ करनी शुरू कर दी थी, तो यह प्रकृति अचानक विकराल भयानक रूप धारण करने लगी। मनुष्य ने अपने भोग विलास के भोग विलास के लिए आलीशान भवन निर्माण हेतु वन काटे व पहाड़ों से छेड़छाड़ की, बड़े बड़े कारखाने बनाए, परमाणु भट्टियां बनाई तथा प्लास्टिक की घातक चीजें निर्मित बनाई निर्मित की, परमाणु बम तथा अंधाधुंध कीटनाशकों का निर्माण किया, जिससे प्रदूषण को बढ़ाने में सक्रिय भूमिका निभाई। प्रदूषण को रोकने में दे सभी अपना सहयोग और प्लास्टिक का बंद करे उपयोग। फैक्ट्रियों व बड़े बड़े कारखानों से गिरती गंदगी जल प्रदूषण का कारण बनती है तथा नगरों के गंदे नाले, सीवर पाइपों के मुंह नदी की ओर कर देने से सारा का सारा देने से सारा का सारा जल प्रदूषित हो जाता है, जिसके कारण फ़सल भी प्रदूषित हो जाती है। इस कारण हमें पेट की बीमारियों, आंत्रशोथ, हैजा आदि जानलेवा बीमारियों को निमंत्रण दे देते हैं। विषाक्त व कीटनाशक दवाइयाँ भूमि को प्रदूषित कर रही है। धरती की उर्वरा उपजाऊ शक्ति कमज़ोर हो रही है। फैक्ट्रियों व कारखानों का धुआँ, विषैली गैसें, कार्बन डाइऑक्साइड जैसे खतरनाक तत्व मिलकर समूचे परिवेश वातावरण को असंतुलित कर रहे हैं। बड़े बड़े शहरों में लोग शाम को घर लौटते हैं तो अपने कपड़ों पर काली परत लिए आते हैं। वायु में घूमने वाले ये कण आँखों में जलन, त्वचा में एलर्जी व सांस की बीमारियों के कारण बनते हैं। विज्ञान की देन है ध्वनि प्रदूषण। रात दिन की पों पों भो भो फैक्ट्रियों की आवाज़ें वायुमंडल में ध्वनि किरणों का संतुलन बिगाड़ रही है, जिसके कारण मनुष्य में बहरापन, तनाव, मानसिक अशांति, उच्च रक्तचाप व उत्तेजना जैसी बीमारियाँ बढ़ रही हैं। मनुष्य के अविवेकपूर्ण व्यवहार से मौसम चक्र बिगड़ गया है, धरती में गर्मी बढ़ने लगी है। मनुष्य की इस अंधाधुंध प्रगति उन्नति का दुष्परिणाम, बुरा परिणाम यह हुआ कि हमारा समूचा परिवेश वातावरण घातक भयंकर तत्वों से भर गया है। प्रदूषण से बचने के लिए हमें कुछ कदम उठाने होंगे, जैसे कि हमें अपने घरों के आसपास पेड़ लगाएँ, वन विनाश पर रोक लगाएँ तथा हरियाली पर अधिक जोर दें। नगर या बस्ती की गंदगी नदी नालों में ना बहाई जाए, अनावश्यक शोर को कम किया जाए, लकड़ी के नए विकल्प ढूंढे जाएँ, घातक बीमारियों को पैदा करने वाले उद्योग तत्काल शीघ्र बंद कर दिए जाएँ, परमाणु विस्फोटों पर रोक लगाई जाए, पर्यावरण व जल की स्वच्छता के लिए सबको प्रोत्साहित किया जाए। युवा वर्ग अपने जन्मदिन आदि अवसर पर अपने मित्रों को उपहार व स्मृति स्वरूप वृक्ष का पौधा दे। सभी नागरिक, सभी जिम्मेदार नागरिक होने का अपना कर्तव्य निभाएँगे और प्रदूषण को इस दुनिया से दूर भगाएँगे। तो इस प्रकार हम इन सभी उपायों पर स्वयं अपने आप ही सख्ती से अमल करें तो पर्यावरण प्रदूषण से बच सकते हैं। सरकार ने भी इस समस्या से निपटने के लिए कई ठोस कदम उठाए हैं, पर पहले स्वयं समाज का जागरूक होना होगा, तभी इस समस्या का निराकरण हो सकता है, तभी हम इस समस्या से बच सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। धन्यवाद।